तो जैसे है गाईज अगर आप शौमी के डिवाइस यूज़ करते हैं और रेडमी 6 प्रो को डिवाइस यूज़ करते हैं तो आपके डिवाइस के लिए खुश ख़बरी है आपके डिवाइस में ऑफिशली एंडड़ पाई की रोम अवेलेवल हो गई है जी यहां दोस्तों अगर आप डिवाइस में अड़ेट आचोगी बीटा में आई है अवी तक इस्टैबल में नहीं है क्योंको आई आप लोग को हमरशा बताता हूं जब भी कोई भी अप जो टेस्टिंग होती है तो पहले बीटा में होती है बीटा सब कुछ वह फिक्स होजा जाती है उसके बादी इस टेबल में हम लोगों को अपडेट देखने को मिलती है आप तो रेडमी 6 प्रो के उज़र से रेडमी यूजर से और रेडमी नोट 5 जैने जिसका इंडियन वर्सन है रेडमी नोट 5 प्रो तो गाइस जैसा कि आप सब को प्रता है कि इन तीनों डिवाइस में हम लो सब्सक्राइब कर दिएगा नोटिफिकेशन फिल को दबाना मत भूलिए और आप लोग ऐसे इंट्रेस्टिंग अप्डेट को मिस करते रहेंगे है हाई मैं नेम इस सर्फ राज एंड आम दी फांडर आप ऑनली टॉक तो कहा जागर में आपनों सेटिंग में ले आकर आप लोगों को बताता हूं वीडियो को देखने को मिल जाती है पहले हैं अब इसकी एक डेकर आप्लिकेशन आ गई है कि दो इसकी बात कर लेते हैं तो आप इस तरह से में लोग की इंटरफेस देखने को मिल जाती है जिसे रिवेंब किया कि निव डिजाइन इसकी दी गई और आपको उपर आई बटन में और वीडियो को डिस्क्रिप्टिशन में डाल दूगा तो आप लोग इस वीडियो को अपने फोन में डाक मोड को अभी अभी भी ग्लोबल वर्सन में एंट पाई की अपडेट देखने को नहीं मिले लेकिन जैसा कि मैंने आप सबको बताई थी हम लोग को तीन डिवाइस रिद्मी नोट फाइक प्रो जिसका चैनीज नेम रिद्मी नोट फाइब रेड्मी य अभी तक चैनीज रोम को ही मिली अभी तक ग्लोबल में अभी देखने को नहीं मिली है तो अगर मैं आप लोगों को चैनीज वेबसाइट अगर मैं इसे ओपन करता हूं और यहां पर आप देख सकते हैं इस वाले फाइल को डाउड़ करेंगा तो आप यहां पर देख सकते लिंक तो लिंक में हम लोगे आप 9.0 जिप देखने को मिल गई है अगर मैं आप इस्टेबल वर्सन पर अगर मैं यहां पर डाउड़ करता हूं तो कोई भी टेस्टिंग जब आती है कोई भी टेस्टिं इस पर 9.2.15 के डाउड़ करता हूं तो कई देख सकते हैं अभी हम लोग को 8.1 की अपडेट देखने को मिलती है तो हो सकता है 9.2.15 में ग्लोबल वर्सन पर अपडेट देखने को मिल जाए और 9.2.15 में अपडेट देखने को नहीं मिलती है एडमिर 6 परो को तो गाइंटि गाइज विदिन वीक और टू विक एक या दो हफते में जो क्लोज बीटा आएगी उसमें रेडमिर 6 परो को गारणिटी अपडेट देखने को मिलने वाली है क्योंकि जब भी चैनलिज में कोई भी अपडेट आती है कोई वर्सन होती है उसके 10 से 12 दिन में ग्लोबल वर्स को भी मिलेगी और इडमिर 5 प्रो को भी मिलेगी